चिन्वारा के शहीद कभी रूइके ने देशवासियों को गर्व से सीना चौड़ा करने का मौका तो दे दिया और देश ने भी उन्हें नामाखों से विदा किया परिवार में बाकिस सब ने उनकी शहादत को स्वीकार कर लिया लेकिन उनकी पत्नी ये मानने को तैयार नहीं कैसे मान ले ममता क्यों मान ले ममता कैसे तोड़ दे अपनी चूड़ियां कैसे गले और माथे को सूना कर दे कैसे नियती के निश्टो प्रहार को जीच जाने दे कैसे अरधांगिनी अपने सुहाग को जाने दे कैसे सुहागिन के दहरी से वैधवी की कोठरी में समा जाए कैसे अपने अर्मानों की बली चड़ाए करंदन रुधन के बीच उसे लग रहा है कि उसका कबीर बस अभी अस्पताल से ठीक होकर आएगा, उसे गले लगाएगा, भींच लेगा ममता की हालत देखकर पत्थर रोने लगे तो फिर डियाई जी नियुति सिंग की आँखे क्यों न नम होती वो आई तो परिवार को समझाने के लिए थी, लेकिन ममता की हालत ने कठोर वर्दी के अंदर के कलेजे को हिला कर रख दिया सब ठीक हंदा इन की सब ठीक है नहीं लाज चल रहा एंदा वो धया ज़र रहा नहीं लाज जडते लेगा अंदा कहां लाज़ते लेकिन armourशन्य में राख जटे हैंदा मेरी का अची नहीं है इस चोटी सी उम्र में भारत की जिस जमीन की रक्षा करते करते शहादत दी उसी जमीन ने जिन्दगी खत्म होने के बाद कबीर को अपनी गोद में सुला लिया खेद में ही कबीर को दफनाया गया मंता को पूरा परिवार समझाने की कोशिश कर रहा है कुछ नहीं हुआ इसमें रट नहीं है एक पत्नी का आखरी प्रयास है मौत को धकेल कर अपने सुहाग को लोटा लाने का और हो भी क्यों न अभी चार साल पहले तो साथ जन्मों के फेर में पिता का अंगन छोड़कर कबीर के साथ इस घर में आई थी मंता अभी दोहजार बीस में ही तो ऐसाई बनने के बाद नौकरी नहीं जोइनगी अभी आठ दिन पहले ही तो हसते चहरे और रुंधे हुए गले के साथ विरा करते हुए कहा था अगली बार आओ तो ये जरूर लाना वो जरूर लाना अभी कुछ ही दिनों में तो आने वाला था कबीर वो पाल में पोस्टिंग के लिए और ये सब कह रहे हैं कबीर नहीं आएगा कबीर की शहादत को सलाम है और ममता की जिद को बारं बार प्रणाम है चिंद्वाडा से राजेश करमेले के साथ बिरो रेपोर्ट न्यूज एटी एक तरफ उत्तर भारत और दूसरे इलाकों में भीशन गर्मी पड़ रही है तो वहीं सिक्के में भारी बारिश मुसीबत बन गई है बार जैसे हालाथ हैं वहीं अमेरिका में भी कई शहरों में बार ने कोहराम मचाया है सिक्किम भारी बारिश की मार झेल रहा है कई जगों पर भुस्खलन होने से मुसीबत बढ़ गई है कई रास्तों का संपर्क आपस में तूट गया है भारी बारिश के बाद कई इलाकों में जमीन खिसकने से तभाई मच गई सिक्किम के मंगन इलाके में सबसे जादा बरबादी हुई बारिश आफत लेकर आई एक जगा पर तो पुल बहता हुआ दिखाई दिया लोग खड़े खड़े अपनी आखों के सामने बरबादी की तस्वीर देखते रहे पुल का एक हिस्सा बारिश की वज़े से बह गया जमीन खिसकने की घटना मंगन के अलावा दूसरे कई इलाकों में भी हुई कई जगों पर सडके बह गई जिसमें सेलानी भी फस गई तीस्ता नदी में पानी का लेवल बढ़ने से आसपास के घर ताश की पत्तों की तरह ढह गई कई घर यहां तक की गाड़ियां भी तभा हो गई तीस्ता नदी का पानी बढ़ने से नदी के किनारे बने कई मकान उसकी चपेट में आ गए पानी ने कई घरों को अपने आगोश में ले लिया सिक्किम का मंगन शहर तीस्ता नदी के किनारे बसा हुआ है इसलिए बारिश के बाद यहीं जादा नुपसान हुआ सिक्किम में बारिश का असर पश्च्विम बंगाल के दार्चलिंग में भी देखने को मिला सिक्किम में कुछ लोगों की मौत की खबर है तो कई लोग लापता भी बताए गई हैं पुलिस के मुताबिक अंबी थांग में तीन लोग लापता हो गई पक्षेप में एक शव मिला तो वहीं दो लोग लापता हैं इसी तरह गे थांग में तीन घर शतिग्रस्थ हो गई बारी बारिश की वज़े से तीस्ता नदी का पानी खत्रे के निशान से उपर बह रहा है तीस्ता नदी के पास रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थान पर जाने के लिए कहा गया है SDRF की टीम को रहात और बचाव के लिए लगाया गया है वहीं अमेरिका में भी बार्ट जस्से हालात बन गए हैं फ्लोरीडा में बारिश के बाद शहर के शहर पानी की चपेट में आ गए सड़कों पर चल रही गाड़ियां आधे पानी में डूबी हुई नजर आई मौसम विभाग के मुताबिक फ्लोरीडा पर कुदरत की एमार आगे भी जारी रह सकती है अगले तीन दिन फ्लोरीडा में भारी बारिश का अनुमान लगया गया है इस वक्त अमेरिका में T20 वर्ल्ड कप चल रहा है और आज से फ्लोरीडा में भी मैच होने है लेकिन बारिश की वज़े से तीन मैच उपर खत्रा मंडराने लगा है कल भारत और कनाड़ा का मैच भी फ्लोरीडा में ही होना है लेकिन बारिश खेल खराब कर सकती है इस तरह के मौसम की श्रुवात को हरिकेन सीजन कहा जाता है मौसम वग्यानिकों के मताबिक इस तरह का फ्लेश फ्लर्ड जलवायू परिवर्तन का नतीजा है और फ्लोरीडा में ऐसी बार लोगों ने पहले नहीं देखी महीं दक्षिन अमेरिकी देश चिली में तूफान की वज़े से हालात खराब हो गए बारिश और तूफान की वज़े से कई घर चपेट में आए एक घर तो हवा में उड़ता दिखाई दिया पहाडी पर बना घर ताश के पत्तों की तरह डह गया बारिश की वज़े से कई शहरों में बाढ़ा गई सडकों पर पानी घुट्टों तक भरा हुआ है सडके तो पूरी तरह गायब हो गई है कई घर पानी में डूबे हुए है राहत और बचाव टीम रेस्क्यू का काम कर रही है बाढ़ में फसे लोगों को सुरक्षित जगों पर पहुचाया जा रहा है नाव की मदद से लोगों को राहत शिवरों तक पहुचाय गया कहा जा रहा है कि बाड़ की वज़े से एक हजार घरों को नुकसान पहुंचा है चिली की राजधानी सेंटियागो समेथ दूसरे इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 और इसी के साथ इस बुलिटन में इतना ही खबरे जारी रहेंगी